नमस्कार, आज मैं आपको Shadbindu Tel के फायदे के बारे में बताऊंगा। ये नाक में होने वाली बीमारियों से हमें छुटकारा दिलाता है, बालों की बीमारियों से हमें छुटकारा दिलाता है, दिमाग में होने वाली बीमारियों से हमें छुटकारा दिलाता है, आंखों से संबंधित बीमारियों से हमें छुटकारा दिलाने में हमारी बहुत ज़्यादा मदद करता है। इसके अंदर बहुत सारे हर्ब्स होते हैं, उन जड़ी बूटियों के बारे में भी बताऊंगा। भृंगराज के काढ़े में इसको पकाया जाता है, बकरी के दूध में और तिल के तेल में इसको बनाया जाता है, वो मैं आपको बाद में बता दूंगा। ये सबसे पहले तो जिन लोगों को जुकाम रहता है, बार बार छींकें आती हैं, नज़ले से परेशान रहते हैं, सिर दर्द से परेशान रहते हैं, उन लोगों के लिए जिनके बाल झड़ रहे हैं या सफ़ेद होते जा रहे हैं उम्र से पहले, उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, जिनका गर्म सर्द बिगड़ जाता है, नज़ला तंग करता है, बार बार छींकें तंग करती है, हमेशा माथे में यहाँ भारीपन रहता है या साइनस एलर्जी की शिकायत रहती है, उन लोगों के लिए तीन से छः बूंद नाक में डालना है और खींचना है। तीन से छः बूंद डालना है और खींचना है। इसको खींचने से नाक में आपके अगर मांस बढ़ा हुआ है, नाक में हड्डी में सूजन आई हुई है जिससे हड्डी बड़ी हुई सी लग रही है, या मान लीजिए यहाँ बलगम जमा हुआ है या जिससे साइनस एलर्जी है, यहाँ बलगम जमा हुआ जिससे साइनस एलर्जी से परेशान है और आप बार बार छींके जुकाम से परेशान होते हैं, तो उससे आपको बहुत जल्दी छुटकारा मिल जाएगा। इसका इस्तेमाल सुबह शाम आपने नाक में डाल के तीन से छः बूंद खींचना है। जिन लोगों के सिर में, पूरे सिर में दर्द रहता है या आधे सिर में दर्द रहता है, खास तौर पे जिनको माइग्रेन की शिकायत रहती है, उन लोगों को कहना चाहूंगा तीन से छः बूंद नाक में डाल के खींचे, तीन से छः बूंद डाल के खींचे। इसको खींचने से सिर की नसों को ताकत मिलती है, उसमें सूजन नहीं हो पाती और सिर दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है। जिन लोगों के बाल झड़ते हुए चले जा रहे हैं और बाल समय से पहले सफेद हो रहे हैं, उन लोगों को कहना चाहूंगा कि नस्य क्रम के रूप में Shadbindu Tel तीन से छह बूंद नाक में डाल के खींचे, तीन से छह बूंद डाल के खींचे। इसको खींचने से बालों के नीचे जड़ों में पूरी तरह से खून का दौरा होने लग जाएगा और बालों की जड़ें भी मजबूत हो जाएंगी, जिससे झड़ना बंद हो जाएगा और समय से पहले वो जो सफ़ेद होने लग गए हैं वो सफ़ेद होना भी बंद हो जाएगा। जिन लोगों की नज़र कमज़ोर होती चली जा रही है, उन लोगों को कहना चाहूँगा कि Shadbindu Tel तीन से छः बूंद नाक में डालें और खींचे, तीन से छः बूंद डालें और खींचे। इसे नस्य क्रम कहा जाता है। इसको करने से आंखों की रोशनी बढ़ेगी और आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। Shadbindu Tel का किसी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, ना ही इसकी कोई आदत पड़ती है। इसकी मात्रा जो होती है तीन से छः बूंद एक नाक में डाल के खींचें और तीन से छः बूंद इस नाक में डाल के खींचें।
अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि षडबिंदु तेल में क्या-क्या डाला जाता है। जड़ी बूटियों में एरंड की जड़ डाली जाती है, जिसे हम अरंडी जड़ भी बोलते हैं। तगर डालते हैं, जिसे हम सुगंध बला के नाम से जानते हैं। सौंफ डालते हैं, जीवंती, रासना, सेंधा नमक, दालचीनी, वायवड़िंग, मुलेठी, सौंठ बराबर मात्रा में लेके इसको पीस के पाउडर बनाया जाता है। बकरी के दूध में और काले तिल के तेल में इसको पकाया जाता है और उसमें भृंगराज का रस मिलाया जाता है। अगर भृंगराज सूखा होता है तो उसका पहले काढ़ा बनाया जाता है। उसका काढ़ा, बकरी का दूध और तिल का तेल और ये जड़ी बूटियों का पाउडर सबको मिला के अच्छे से पकाते हैं। जब सिर्फ तेल तेल रह जाता है, बाकी चीज़ें जो बकरी का दूध है और जो भृंगराज का काढ़ा है वो पूरी तरह से जल जाता है। उसके बाद इसको नीचे उतार के ठंडा होने पे छान के इसको बोतल में भर के रख दिया जाता है और समय अनुसार मात्रा भी बताई जाती है कि भी आप सुबह शाम इसका इस्तेमाल करके लाभ उठा सकते हैं। और आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में कुछ और लेके मिलता हूँ। धन्यवाद।